किसान भाइयों नमस्कार, मैं पिन सिंह आप सभी भाइयों का आपके अपने चैनल INDIAN FARMING GYAN में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। किसान भाइयों, मूंग की खेती वैसे तो वर्ष भर की जाती है, लेकिन अधिकतर मूंग की खेती गर्मी और खरीफ के मौसम में की जाती है। गर्मी में किसान आलू, सरसों और गेहूँ की कटाई करके मूंग लगाते हैं। मूंग की फसल लगभग 55 से 70 दिन में पककर तैयार हो जाती है। धान रोपाई के पहले ही मूंग की पैदावारी किसान काट लेते हैं। उसके बाद धान की रोपाई या अन्य फसल लगा देते हैं। खरीफ में जिस खेत में धान की रोपाई नहीं करते हैं और वह ज़मीन ऊँची है, पानी का भराव उसमें नहीं होता है, बारिश होती है और पानी बहकर खेत से निकल जाता है, तो किसान ऐसे खेत में भी मूंग लगाते हैं। मूंग की अच्छी पैदावारी के लिए अच्छे किस्म के बीज का होना भी बेहद ज़रूरी होता है। आज हम इस वीडियो के माध्यम से मूंग की पाँच बेहद अच्छी किस्मों के बारे में बात करेंगे, जिसकी बुआई करके किसान मूंग की बहुत अधिक पैदावारी ले सकेंगे। तो चलिए किसान भाइयों, मूंग की पाँच अच्छी किस्मों के बारे में जानते हैं। इन किस्मों के बारे में पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो चलिए किसान भाइयों, क्रमवार पाँचों किस्मों के बारे में जानते हैं। पहले नंबर पर बात करेंगे स्टार एग्री सीड्स कंपनी के मूंग बीज स्टार 444 के बारे में। यह मूंग की अच्छी किस्म है। यह 60 से पैंसठ दिन का समय लेती है। यह दो से लेकर तीन सिंचाई में तैयार हो जाती है। इसकी बुआई गर्मी और खरीफ दो सीजन में किया जा सकता है। इसके पौधे की हाइट लगभग तीन फीट तक की होती है। इसके पौधे से शाखाओं का फुटाव भी ज़्यादा होता है। इसकी फली लंबी काले रंग की होती है। इसके एक फली में दानों की संख्या तेरह से पंद्रह तक होती है। दाना हरे रंग का, चमकीला और मीडियम साइज का होता है। यह मोज़ेक बीमारी के लिए सहनशील है। एक एकड़ खेत की बुआई के लिए बीज दर लगभग नौ किलो लगता है। इसकी बुआई हम उन सभी क्षेत्रों में कर सकते हैं जहां मूंग की खेती सफलतापूर्वक की जा सकती हो। पैदावारी की बात करें तो इससे सात से आठ कुंतल प्रति एकड़ औसत पैदावारी मिल जाती है। दूसरे नंबर पर बात करेंगे शक्तिवर्धक सीड्स कंपनी के मूंग बीज विराट गोल्ड के बारे में। विराट गोल्ड भी मूंग की एक अच्छी किस्म है। इसकी पूरी फसल अवधि साठ से सत्तर दिन की होती है। इकतालीस से बयालीस दिन की फसल होने पर पौधे में पचास प्रतिशत फूल आ जाते हैं। इसके एक पौधे में पाँच से छः शाखाएँ होती हैं। एक गुच्छा में फलियों की संख्या चार से पाँच, फलियाँ लंबी और प्रति फली में दानों की संख्या बारह से पंद्रह तक होती है। दाने हरे रंग के चमकीले और वजनदार होते हैं। इसकी बुआई खरीफ, बसंत और गर्मी में की जा सकती है। यह मोज़ेक वायरस और डाउनी मिल्ड्यू बीमारी के लिए अवरोधी किस्म है।
एक एकड़ खेत की बुआई के लिए आठ से नौ किलो बीज लगता है। इस किस्म की बुआई पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, गुजरात, झारखंड, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र आदि प्रांतों में किया जा सकता है। पैदावारी की बात करें तो विराट गोल्ड की फसल से मूंग की सात से आठ कुंतल प्रति एकड़ औसत पैदावारी मिल जाती है। तीसरे नंबर पर बात करेंगे मूंग बीज एम एच चार सौ इक्कीस के बारे में। यह भी मूंग की बेहद अच्छी वैरायटी है। इसकी फसल अवधि साठ से पैंसठ दिन की होती है। इसकी बुआई गर्मी में पंद्रह फरवरी से लेकर पंद्रह अप्रैल तक और खरीफ में जून से जुलाई तक किया जा सकता है। इसके पौधे की हाइट मध्यम होती है। पीला मोजेक वायरस के लिए सहनशील किस्म है। इसकी फली लंबी और प्रतिफली में दानों की संख्या बारह से चौदह तक होती है। इसकी बुआई उन सभी क्षेत्रों में की जा सकती है जहां मूंग की खेती सफलतापूर्वक की जा सकती हो। एक एकड़ खेत की बुआई के लिए आठ से नौ किलो बीज की ज़रूरत होती है। प्रति एकड़ पैदावारी की बात करें तो मूंग की इस किस्म से मूंग की औसत पैदावारी छः से सात कुंतल तक मिल जाती है। इसमें दो से तीन सिंचाई की ज़रूरत होती है। चौथे नंबर पर बात करेंगे पीडीएम एक सौ उनतालीस के बारे में। यह भी मूंग की अच्छी और नामी वैरायटी है। इसे सम्राट के नाम से भी जाना जाता है। यह पुरानी वैरायटी है। यह साठ से पैंसठ दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसमें कुल दो से चार सिंचाई की ज़रूरत होती है। इसके पौधे की हाइट मध्यम होती है। इसके एक फली में बारह से तेरह दाने होते हैं। दाने मीडियम हरे रंग के चमकदार होते हैं। इसमें अन्य किस्मों की अपेक्षा ज़्यादा गर्मी सहन करने की क्षमता होती है। यह पीला मोजेक के लिए सहनशील किस्म है। इसकी बुआई गर्मी और खरीफ दोनों सीजन में किया जा सकता है। इस किस्म की बुआई उन सभी क्षेत्रों में किया जा सकता है जहां मूंग की खेती सफलतापूर्वक की जा सकती हो। एक एकड़ खेत की बुआई के लिए आठ से नौ किलो बीज लगता है। पैदावारी की बात करें तो इससे मूंग की औसत पैदावारी छः से सात कुंतल तक मिल जाती है। पाँचवें नंबर पर बात करेंगे अभिमन्यु रत्ना के बारे में। यह वैरायटी अभिमन्यु कंपनी द्वारा तैयार की गई है। यह पचपन से साठ दिन में पक जाती है। इसकी औसत उत्पादन क्षमता छः से आठ कुंतल प्रति एकड़ है। इसकी पत्तियाँ बड़ी होती हैं, जिससे इल्लियों का अटैक कम होता है। इसके पौधे की हाइट लगभग तीन फीट तक होती है। इसकी फली में दानों की संख्या ज़्यादा होती है। इस किस्म की बुआई उन सभी क्षेत्रों में किया जा सकता है जहां मूंग की खेती सफलतापूर्वक किया जा सकता हो। एक एकड़ खेत की बुआई के लिए आठ से नौ किलो बीज लगता है। किसान भाइयों, मूंग की ये पांचों किस्में मूंग की अच्छी पैदावारी देने में सक्षम है। इन किस्मों को गर्मी और खरीफ दोनों सीजन में लगा सकते हैं। ये रोग रोधी भी हैं। किसान भाइयों, जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।